बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। तो आज मैं लेकर के आ गई हूँ ना बहुत ही मज़े के ये टिप्स। जी हाँ, ये रिलेटेड आज किचन से नहीं है, आज रिलेटेड है अपने स्किन से, क्योंकि समर आ गया है ना, तो समर में टैनिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस हम लोगों को करना पड़ता है और जो बाहर निकलते हैं ना उन लोग को ज़्यादा फेस करना पड़ता है। तो जितने भी सारे प्रोडक्ट्स यूज़ कर ले फिर भी टैन वहीं का वहीं रह जाता है। तो जिसकी वजह से ना बचने के लिए होम रेमेडी मैं लेकर के आई हूँ। तो चलिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे चीनी ले लिया है। रेगुलर जो यूज़ करते हैं ना किचन में, जो चीनी हमारे मौजूद रहते हैं वही ले लेना है। और उसके साथ ना ये लेमन जूस लेना है और साथ ही साथ टूथपेस्ट कोई भी ब्रांड का हो वो आप ले लीजिएगा। और उसके बाद आपको हनी ले लेनी है। तो ये सारे चीज़ों को ना अच्छे से हम लोगों को सबसे पहले मिक्स कर देना है। तो ये शुगर लिया है, शुगर में सबसे पहले चलिए नींबू को कट करके ले लेते हैं। तो वन टीस्पून लिया है शुगर। तो नींबू का रस जो है ना इसमें आ, हाफ नींबू का रस से थोड़ा सा कम आप दे सकते हैं, या फिर छोटा अगर नींबू है तो हाफ नींबू आप आ, उसका रस को ऐड कर दीजिएगा इसमें। उसके बाद ना ऐड करने के बाद फिर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ कैसे करना। और ये भी बता दूँ, ये सिर्फ औरतों के लिए नहीं, ये मेंस भी लगा सकते हैं जी, और छोटे बच्चे भी इसे लगा सकते हैं। पाँच साल के बाद के उम्र के बच्चे वो भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि स्कूल वगैरह जाते हैं ना तो उन लोगों का स्किन भी बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाता है इस वजह से। उसके बाद मैंने इसमें हनी ऐड कर लिया, हाफ टी स्पून हनी ऐड कर लीजिएगा। और ये जो है ना टूथपेस्ट मैं यूज़ कर रही हूँ, आपके पास जो भी टूथपेस्ट है आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए टूथपेस्ट को भी इसमें ले लेना है और लेने के बाद ना अच्छे से इस सबको मिक्स हम लोग कर देंगे। जी हाँ, इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से कर देंगे मिक्स। और आप यकीन मानिए ये जो मैं आपको रेमेडी बता रही हूँ ना, ये अगर आप ट्राई करेंगे ना तो इंशाअल्लाह बहुत जल्दी टैनिंग जो है ना वो चले जाता है, वो एकदम भी आपका स्किन जो है ना क्लियर हो जाएगा। फेस में लगाए, फेस में टैनिंग है, गर्दन में, पीठ में या फिर हाथ में कहीं भी आपकी टैन हो गया है ना तो आप इसे इस्तेमाल करेंगे। आपको लेकिन हफ्ते में कम से कम तीन से चार बार इसे इस्तेमाल करना है, उसके बाद आपको रिज़ल्ट मिलेगा फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से कर लेंगे। और बहुत कोई को ना क्या होता है, नींबू से एलर्जी होता है, तो जिसकी वजह से अगर आप लगाने के बाद आपको ऐसा इस तरीके से कुछ महसूस हो कि एलर्जी हो रहा है या कुछ भी, मतलब कि आपको अगर कुछ अनईजी लगे ना, तो आपको क्या कर लेना है, सबसे लास्ट में हैंड वॉश करने के बाद टैप वाटर से हैंड वॉश कीजिएगा। उसके बाद में सबसे लास्ट में आपको ना कोई भी मॉइस्चराइज़र, और नहीं तो सबसे बेस्ट रहेगा आप दूध का जो मलाई होता है ना वो अपने कहीं पे भी हाथों में या फिर फेस में जहाँ आप ये इस्तेमाल कर रहे हैं ना, ये पेस्ट को यूज़ कर रहे हैं, वहाँ पे आप लगा लें तो आपकी जो वो भी समस्या वो भी ख़त्म हो जाएगी। आई I mean mean, अगर जल रहा है या कुछ भी मतलब लेमन से आपको एलर्जी है तो वो जो है वो भी ठीक हो जाएगा। और देखिए हाथों में मैंने करके दिखाया, आप यकीन मत मानिएगा, मतलब आप तो देख रहे हो पर आप यकीन कर रहे हो कि नहीं नहीं पता, आप जब इस्तेमाल करोगे ना तभी समझ में आएगा। एकदम हाथ मेरा चमक गया था। अब मैं इसे वॉश करके दिखाती हूँ। तो जब वीडियो शूट करने के बाद ना दोनों हाथों में मैंने लगा दिया, लगा लिया था, क्योंकि एक हाथ तो चमक रहे थे पर एक हाथ जो ज़्यादा अच्छे नहीं लग रहे थे। तो इस तरीके से आप भी कर लीजिएगा ना तो बहुत ही ज़्यादा स्किन अच्छा हो जाएगा, ग्लो हो जाएगा और साथ ही साथ टैन भी एकदम चुटकियों में गायब हो जाएगा। तो कैसा लगा आज का रेमेडी प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो इंशाअल्लाह कल फिर से मिलती हूँ किसी नेक्स्ट टिप के साथ, किचन टिप्स या फिर होम या फिर होम home remedies जैसे ब्यूटी के हवाले से भी मैं दिखाती हूँ अपने चैनल में, तो उसके साथ फिर से मिलती हूँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, take care and bye bye friends. और प्लीज़ प्लीज़ दुआ में ज़रूर याद रखिएगा और ये भी मत भूलिएगा कि लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है, तभी मैं इंशाअल्लाह आगे बढ़ सकूँगी। और कमेंट्स कीजिएगा, आपका प्यारा प्यारा कमेंट्स मुझे पढ़ने में बहुत अच्छा लगता है, तो कमेंट्स भी ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।